जब भी हम लोग महाराष्ट्र की राजनीति की बात करते हैं तो एक नाम काफ़ी चर्चा में बना रहता है, वो है एकनाथ शिंदे का। और इन्हें ठाकरे परिवार का काफ़ी करीबी भी माना जाता था। और आप देखिए, पहले शिवसेना उद्धव ठाकरे के साथ हुआ करते थे, बाद में आप देखिए इन्होंने बगावत करके बीजेपी के साथ गठबंधन करके सरकार बनाई और महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री बने। वर्तमान में ये महाराष्ट्र के चीफ मिनिस्टर हैं, मुख्यमंत्री हैं। इन्हें आप लोग अपनी स्क्रीन पर भी देख रहे हैं। कुछ और पिक्चर आप लोग देख लीजिए। ये आप देखिए, ये एकनाथ शिंदे हैं, इनकी पत्नी है और इनके बेटा है और ये इनकी बहू है। ये आप देखिए बाला साहब ठाकरे हैं और ये आप देख रहे हैं कि एकनाथ शिंदे हैं। और यहाँ आप लोगों को दिखाई दे रहे होंगे उद्धव ठाकरे, आदित्य ठाकरे और एकनाथ शिंदे। और अभी वर्तमान में जो सरकार महाराष्ट्र में चल रही है उसमें मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे, उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस और उप मुख्यमंत्री अजीत पवार हैं इसमें, ठीक है। और ये सब बात हो रही है महाराष्ट्र की राजनीति की। तो देखिए, ये हमारा प्यारा भारत है, इसमें आप लोगों को ये महाराष्ट्र देखने को मिलेगा। मुंबई इसकी राजधानी है। एक मई 1960 में इसे राज्य बनाया गया था। और आप देखें, विधानसभा में दो सौ अठासी सीटें हैं, विधान परिषद में अठहत्तर सीटें हैं, राज्यसभा में 19 सीटें हैं, लोकसभा में 48 सीटें हैं। और इसका क्षेत्रफल तीन लाख सात हजार सात सौ तेरह वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है आपका महाराष्ट्र। पहले नंबर पर आप देखिए राजस्थान है, दूसरे पर मध्य प्रदेश, तीसरे पर महाराष्ट्र है क्षेत्रफल में, एरिया के मामले की बात हो रही है। तो एकनाथ शिंदे का पूरा नाम है एकनाथ संभाजी शिंदे। इनका जन्म होता है 9 फरवरी 1964 में पहाड़ी जवाली सतारा जिला महाराष्ट्र में इनका जन्म हुआ था। इनके पिता का नाम संभाजी नावलू शिंदे और इनकी मां का नाम गंगूबाई शिंदे। और इनकी पत्नी की बात करें तो लता एकनाथ शिंदे इनकी पत्नी का नाम है, जो बिजनेसमैन है, व्यवसायी हैं। इनके बच्चों की बात करें तो श्रीकांत शिंदे राजनेता हैं और दीपेश शिंदे, जिनकी डेथ आप देखेंगे 2 जून दो, सन 2000 में हो गई थी। और बेटी सुविधा शिंदे, इनकी डेथ भी 2 जून 2000 सन 2000 में हो गई थी। एकनाथ शिंदे का एक बेटा दीपेश शिंदे, जिसकी उम्र महज 11 साल की थी, और एक बेटी सुविधा सुभद्रा शिंदे, जिनकी उम्र महज 7 साल की थी, जिनको लेकर वह सतारा जिला घूमने गए थे। बोटिंग दुर्घटना में उनके दोनों बच्चे उनकी आंखों के सामने पानी में डूब गए और उनकी मृत्यु हो गई थी। अगर हम लोग एकनाथ शिंदे की शिक्षा की बात करें तो new English high school Thane Mumbai से इन्होंने शिक्षा ली हुई है। आगे की शिक्षा इन्होंने वसंत वासवंत राव चौहान मुक्त विश्वविद्यालय महाराष्ट्र से प्राप्त की है और 1981 में मंगला हाई स्कूल से 10वीं पास की थी और जूनियर कॉलेज ठाणा से 11वीं पास की थी इन्होंने। और यशवंत राव चौहान मुक्त विश्वविद्यालय से इन्होंने स्नातक किया हुआ है। और कहते हैं कि ये पहले रिक्शा चलाते थे, रिक्शा वाले हैं।
और व्यवसाय की बात करें तो आप देखते हैं कि राजनेता हैं, एक व्यवसायी भी हैं, बिजनेसमैन भी हैं। राजनीतिक पार्टी इनकी शिवसेना पार्टी है। इनकी अगर हम लोग राजनीतिक यात्रा की बात करें तो उन्नीस सौ सत्तानवे में वह पहली बार ठाणे नगर निगम के लिए पार्षद चुने गए थे। सन 2001 में एकनाथ शिंदे को ठाणे नगर निगम में सदन के नेता के रूप में नियुक्त किया गया था। फिर आप देखिए सन 2002 में वह दूसरी बार ठाणे नगर निगम के लिए चुने गए थे। सन 2004 में उन्हें महाराष्ट्र विधानसभा के लिए निर्वाचित किया गया था। और देखिए जब हम लोग विधानसभा की बात करते हैं ना, तो ये सब चुनाव देखभाल कौन करता है? इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, भारतीय निर्वाचन आयोग, एक संवैधानिक संस्था है। संविधान के अनुच्छेद 324 के तहत इसकी स्थापना की बात की गई। 25 जनवरी 1950 में स्थापना हुई थी चुनाव आयोग की और इसका हेडक्वार्टर नई दिल्ली में देखने को मिलेगा। और इसके पहले मुख्य चुनाव आयुक्त सुकुमार सेन थे। और अगर आपकी उम्र 25 साल हो चुकी है तो आप लोग लोकसभा लोकसभा का चुनाव भी लड़ सकते हैं, विधानसभा का चुनाव भी लड़ सकते हैं। इनका चुनाव डायरेक्ट जनता के द्वारा होता है। अगर आपकी उम्र 18 साल हो चुकी है तो वोटर सूची में नाम जुड़ चुका होगा, आप लोग वोट डालने भी जाते होंगे। फिर 2005 में एकनाथ शिंदे को ठाणे जिला का शिवसेना प्रमुख नियुक्त किया गया। वह शिवसेना पार्टी में इतने प्रतिष्ठित पद पर नियुक्त होने वाले पहले विधायक थे। 2009 में शिंदे को दोबारा से महाराष्ट्र विधानसभा के लिए निर्वाचित किया गया, यानी कि चुना गया। 2014 में उन्हें महाराष्ट्र विधानसभा के लिए तीसरी बार निर्वाचित किया गया। अक्टूबर 2014 से दिसंबर 2014 तक वह महाराष्ट्र विधानसभा के विपक्ष के नेता भी रहे हैं। 2014 से 2019 तक उन्होंने महाराष्ट्र राज्य सरकार में पीडब्ल्यूडी के कैबिनेट मंत्री के रूप में काम किया। एकनाथ शिंदे 2014 से 2019 तक ठाणे जिले के संरक्षक मंत्री भी रहे। 2018 में उन्हें शिवसेना पार्टी का नेता नियुक्त किया गया। 2019 में वह महाराष्ट्र राज्य सरकार में लोक स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री रहे। और आप देखते हैं कि 2019 में वह लगातार चौथी बार महाराष्ट्र विधानसभा के लिए चुने गए। 2019 में उन्हें शिवसेना विधायक दल का नेता चुना गया। 28 नवंबर 2019 को महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे की अध्यक्षता में उन्होंने महाविकास आघाड़ी के तहत कैबिनेट मंत्री की शपथ ली थी। 2019 में एकनाथ शिंदे को शहरी विकास और लोक निर्माण मंत्री भी नियुक्त किया गया। 2019 में उन्हें गृह मंत्री कार्यवाहक नियुक्त किया गया। वह इस पद पर 28 नवंबर 2019 से 30 दिसंबर 2019 तक काम पर रहे हैं इस पर। और वर्ष 2020 में उन्हें ठाणे जिले के संरक्षक मंत्री के रूप में नियुक्त किया गया। और आप देखिए 30 जून 2022 को एकनाथ शिंदे महाराष्ट्र के 20वें मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली थी इन्होंने 30 जून 2022 को शिवसेना से अलग होकर, उद्धव ठाकरे से अलग होकर। अब आप देखिए शिवसेना पार्टी में बगावत के कारण क्या रहे हैं, तो पिछले कुछ समय से शिवसेना पार्टी पर अपने मूल सिद्धांतों से हटने का आरोप लगाया जा रहा था। लोगों का कहना है कि शिवसेना पार्टी कट्टर हिंदुत्ववादी पार्टी अब नहीं रही, अब वह इस्लाम परस्त पार्टी बन गई। क्योंकि आप देखिए बीजेपी और शिवसेना ने महाराष्ट्र विधानसभा के चुनाव लड़े थे मिलकर, लेकिन बाद में आप देखें कि मुख्यमंत्री के पद को लेकर दोनों में कसाकसी चली और आप देखिए शिवसेना उद्धव ठाकरे कांग्रेस और एनसीपी के साथ मिलकर मुख्यमंत्री बन गए और सरकार बना ली। इसको लेकर आप देखते हैं कि बहुत सारे लोगों ने गुस्सा जाहिर की थी और इस प्रकार से लोगों का शिवसेना पार्टी से मोह भंग हो रहा है और इन लोगों में शिवसेना पार्टी के विधायक भी शामिल हैं। वहीं यह भी कहा जा रहा है कि पिछले कुछ सालों से शिवसेना पार्टी के वर्तमान जो आप देखिए उस समय के मुख्यमंत्री थे उद्धव ठाकरे के द्वारा ना तो कोई बड़ी मीटिंग का आयोजन किया गया, ना ही वह ज़्यादा किसी विधायक से मिलते हैं। तो इस तरह के उद्धव ठाकरे पर आप देखते हैं कि आरोप भी लगे थे। हालांकि कुछ लोगों का यह भी कहना है कि उद्धव ठाकरे बस नाम के सीएम थे, बल्कि सरकार तो एनसीपी के शरद पवार भी चला रहे थे। और आप देखते हैं कि ऐसे में एकनाथ शिंदे लगातार विधायकों से मिलते रहे और उनके साथ मीटिंग करते रहे और उनकी समस्या को सुलझाने का प्रयास भी करते रहे। इस प्रकार एकनाथ शिंदे ने शिवसेना के विधायकों का भरोसा जीता और आप देखिए उन्होंने समय आने पर पार्टी से बगावत कर दी और बीजेपी के साथ मिलकर मुख्यमंत्री चीफ मिनिस्टर बन चुके हैं। आगे क्या रहेगा इनका राजनीतिक सफर, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। उसके लिए अच्छी बात रहती है कि आप लोग न्यूज़पेपर पढ़ते रहा करिएगा और आजकल स्मार्टफोन है, डिजिटल इंडिया की बात होती है तो आप लोग सबके बारे में जानकारी इकट्ठी करते भी रहते हैं, ठीक है। और किसी के बारे में बात करनी हो तो आप लोग उसका नाम बता सकते हैं, उसके बारे में भी हम लोग बात कर लेंगे, उसके बारे में भी जान लेंगे।